क्या आप एक sheet metal trades worker हैं और आप Australia में काम करने, रहने या study करने के इचुक हैं। अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में, हम आपको Australia में sheet metal trades worker के career scope और profile से जुड़ी महत्वपून जानकारियों के बारे में बताने जा रहे हैं। इस वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए आप description में दिये गए लिंक पर क्लिक करें। इस वीडियो को इंडिस्ट्री सेक्टर्स को देखेंगे। यहाँ sheet metal trades worker को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं। हम sheet metal trades worker के profile पर आस्ट्रेलिया में काम करने के लिए नियूनतम education और experience की जरूरतों को भी देखेंगे। हम यह भी देखेंगे कि आपके profile के लिए skill level, license और registration की क्या जरूरते हैं। हम sheet metal trades worker के profile पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की gender ratio और मुख्य IU वर्ब पर भी चर्चा करेंगे। Current job openings, पिछले 5 सालों का analysis, future expectations और career scope भी इस वीडियो में चर्चा का विशय रहेंगे। हम sheet metal trades worker के औसतन सापताहिक वकावज और wage rate या तंखवाह की भी चर्चा करेंगे। वीडियो के end में, हम आपको अलग-अलग visa options के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं, Australia में काम करने, permanent residency पाने, और इस profile पर Australia में पढ़ाई करने के visa options, तो पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो के end तक हमारे साथ बने रहे, अब आपका और समय न लेते हुए आए शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं आपके profile description पर, Australia में हर व्यवसाय के लिए एक सपश्ट तथा सुल्जा हुआ profile description बनाया गया है, जिसे एक code के द्वारा नामांकित किया जाता है। इस code को Australia New Zealand Standard Classification of Occupation यह ANZSCO code कहा जाता है। यह ANZSCO code आपको किसी भी profession में आपकी जिम्मेदारियां तथा job role के बारे में जानकारी देता है। Australia की राष्ट्रिय स्टेटिस्टिक्स एजेंसी, Australian Bureau of Statistics, ABS in codes के रिचता हैं। और ABS के द्वारा ही इन codes को समय समय पर evaluate और revise किया जाता है। तो चलिए अब आपके व्यवसाय के ANZSCO profile definition के बारे में जानते हैं। Sheet Metal Trades Worker के profile का ANZSCO code 322211 है। ABS के original content की authenticity को बरकरार रखने के लिए, profile description और कुछ दूसरे तथियों को, हम यहाँ इंग्लिश भाशा में ही दिखाएंगे ताकि उनकी originality और integrity बनी रहे। Sheet Metal Trades Worker marks out, shapes, forms and joins sheet metal and other materials to make products and components. Australia में ऐसे बहुत से इंडस्ट्री सेक्टर्स हैं जहां आपके profile के candidates के लिए रोजगार के अच्छे अवसर हैं। आए एक बार कुछ जरूरी job sectors और industries पर नजर डालते हैं। Sheet Metal Trades Worker के profile पर काम करने वाले ज्यादातर candidates मुख्य रूप से manufacturing, construction और mining में कार्यरत हैं। Australia में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से Employees की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं। और आपका skill level Australian Bureau of Statistics के हिसाब से तै होता है। एक Sheet Metal Trades Worker के profile पर काम करने के लिए आपके पास AQF Certificate IV या बराबर की अन्य योगिता जरूरी है। और Sheet Metal Trades Worker का skill level 3 है। Australia और New Zealand के हिसाब से इस ग्रुप के job level में AQF Certificate IV और higher qualification की जरूरत होती है। इसके इलावा कुछ cases में educational qualification की जगह पर आपका 3-5 वर्ष का संबंधित experience भी काम आ सकता है। अन्य कुछ मामलों में आपको experience के साथ on-job training की जरूरत भी हो सकती है। अगर आप Australia में skilled immigration visa के लिए application फाइल करते हैं तो आपको migration skills assessment की जरूरत रहती है। जो आपके profile के हिसाब से अलग-अलग assessment bodies के जरिये की जाती है। हर assessment body का अपना अलग assessment criteria और experience की अलग-अलग जरूरते होती है। अगर आप sheet metal trades worker के profile पर skill assessment फाइल करना चाहते हैं तो आपको एक वर्ष experience की जरूरत है। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि experience की ये requirement सिर्फ skill assessment के लिए मान्य है, परंतु employees की job के लिए experience requirement इससे अलग हो सकती है। आईए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन किस उम्र के लोगों की ज्यादा हिस्सेदारी है। Australian Bureau of Statistics के latest survey के हिसाब से आपके profile पर job करने वाले लोगों का main age group 25 से 34 वर्ष है और औसतन आयू 49 साल है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि अलग-अलग व्यवसायों में पुरुषों और महिलाओं की गिंती तथा ratio काम के हिसाब से अलग-अलग होती है। तो आईए अब आपके profile में पुरुष तथा महिलाओं की gender ratio पर नजर डालते हैं। लगभग सभी sheet metal trades worker पुरुष हैं। Australia में ज्यादातर profiles में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर skilled workers फुल टाइम या पार्टाइम बेसिस पर काम करते हैं। फुल टाइम या पार्टाइम काम करने पर आपका वेतन हफते या घंटों के हिसाब से तै किया जाता है। अगर हम आपके profile की बात करें तो ज्यादातर sheet metal trades worker फुल टाइम काम करते हैं। इस फील्ड में फुल टाइम काम करने वालों के लिए हफते में एवरेज काम करने का टाइम 41.6 घंटे हैं। जॉब ओपनिंग्स की गिंती, company turnover और employment growth के उपर निर्भर करती है। पिछले 5 सालों तक के statistics के हिसाब से इस फील्ड में expected जॉब ओपनिंग्स 5000 हैं। शीट मिटल ट्रेज्ड वरकर के केस में यह गिंती और सतन सत्र पर है। ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यह अंग अच्छी व्रिद्धी दर प्राप्ट कर सकता है। आस्ट्रेलिया में कुछ ऐसे काम है जहां एप्लिकेंट्स को अपने प्रोफाइल से जुड़े लाइसेंसिंग बॉड़ी से लाइसेंस तथा रेजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत होती है। अगर हम शीट मिटल ट्रेज्ट्रेज वरकर के प्रोफाइल की बात करें तो इस प्रोफाइल के लिए हमें लाइसेंस तथा रेजिस्ट्रेशन की कुछ केसेज में जरूरत नहीं है। अब हम सबसे महत्वपूर्ण फाक्टर एवरेज वीकली अर्निंग को स्टडी करेंगे। आस्ट्रेलिया में सभी व्यवसायों की ओसतन सापताहिक आए तेरा सो आस्ट्रेलियाई डॉलर्स है। ABS के हालिया सवे के मुताबिक, शीट मिटल ट्रेज्ट्रेज वरकर का ओसतन सापताहिक वेतन टैक्स डिड़क्शन से पहले 1248 ऑस्ट्रेलियाई डॉलर्स है, जिसमें से आपके सालरी स्लैब के अनुसार टैक्स की कटोती करी जाती है। अगर आप किसी भी स्ट्रीम में पर्मिनिंट रेजिदेंसी के लिए अप्लिकेशन फाइल करना चाहते हैं तो प्रोसेस शुरू करने के लिए पहला कदम माइग्रेशन स्केल असेस्मेंट है। इसके अलावा कुछ केसेज में, जैसे वर्क पमित या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद प्रोसेशनल यह शुरू करने के लिए आम तोर पर माइग्रेशन स्केल असेस्मेंट के पॉजिटिव रिजल्ट की जरूरत होती है। आस्ट्रेलिया में विभिन प्रोफाइल काटेगरीज के लिए अलग अलग असेस्मेंट बॉडीज हैं। परने से पहले अगर आपको अभी तक ये विडियो पसंद आई है, तो आप हमें सब्सक्राइबर टारगेट पचास हजार चैलेंज को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें। क्रिप्या अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वर्ष के अंग तक पचास हजार सब्सक्राइबर्स को अचीव करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें। हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं और अगर हमें इस वीडियो पर 100 लाइक्स मिलेंगे तो हम आपके लिए इस प्रोफाइल के पी आर प्रोसेस और विजा फाइलिंग पर एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे। इसके इलावा हमें कमेंट में ये जरूर बताएं कि आप इस सीरिज में नेक्स्ट विडियो किस विशे पर देखना चाहते हैं। क्या आप Australia में नौकरी के लिए online या offline apply करना चाहते हैं? अगर आप फिलहाल Australia में हैं या फिर India, Pakistan, Nepal या किसी अन्य जगह से भी किसी Australian job के लिए apply करना चाहते हैं, तो एक professional के रूप में आपके लिए सबसे cutting career, job options धूनना तथा सही तरीके से job के लिए approach करना होता है. एक अच्छी Australian job प्राप्ट करने के सफर में कई जरूरी steps शामिल होते हैं जैसे कि Australian style resume बनाना, cover letter तयार करना, उच्छे job portal खोजना, अपने sector की jobs के लिए online या offline apply करना तथा online, offline interviews के लिए तयारी करना. अपना bio data तथा resume तयार करने से पहले, आपको यह समझना चाहिए कि Australian employer वास्तव में आपसे क्या expect करता है. एक अच्छी तरह से तयार किया गया resume recruiter का ध्यान खीच सकता है और आपको अन्य उमीद्वारों से श्रेष्ट दिखा सकता है. सक्रिय भाशा, keywords और कुछ शोटे बदलावों का सही जोर किसी भी आम resume को विजेता में बदल सकता है. अगर आप एक professional Australian style resume तैयार करना चाहते हैं, तो आप हमारी expert resume writing team की सेवाई ले सकते हैं, या हमारी resume से संबंधित विडियोज को देख सकते हैं, जिसमें Australian standards के हिसाब से एक perfect resume लिखने की जानकारी उपलब्ध है. Australia सरकार ने job active नाम से रोजगार ढूंडने के लिए एक विश्वव्यपी सेवा दी है. अपने dedicated portal www.jobsurch.gov.au के जरीए, job active, employers और jobs ढूंडने वाले, दोनों की मदद करता है. बिना किसी fee के ये आपके लिए सही नौकरी ढूंड सकता है. इसके इलावा आप हमारी team के साथ अपना CV भी साजह कर सकते हैं, जिससे आप direct employers और employment एजेंसियों के हमारे valuable network को आपके लिए उप्यूकत अफसर खोजने के लिए हमारी team से मदद ले सकते हैं. आद्जून, CareerOne, CareerJet और Indeed Australia, Australia में online नौकरी खोजने के लिए कुछ दूसरे पसंदीदा नाम है. इसके इलावा टॉप 15 job portals की एक detailed list भी डाउनलोड करें जहां आप अपनी profile के लिए Australia में सबसे suitable employment का अवसर पाने के लिए online apply कर सकते हैं. अब हम Australia के permanent residency या work permits पाने के लिए उपलब्द visa subclasses के बारे में संक्षेप में जानेगे. Australia में बहुत से pathway programs और visa subclasses हैं जिनके जरिये एक professional Australia में work permit या permanent residency पा सकता है. इन visa subclasses को मुख्य रूप से निमनलिखित categories में divide किया गया है जो है Skilled Migration Visors, subclass 189 यो की permanent residency पाने की direct subclass है. State या Regional Nomination Visors, subclass 190 और 491 यो state nomination के द्वारा PR तथा TR पाने के रास्ते हैं. Permanent Residence, Skilled Regional, visa subclass 191 और 887 यो की 491 तथा 489 की continuity में PR पाने के रास्ते हैं. Employer Sponsored Visors, subclass 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप Employers से सीधी sponsorship या nomination के थुरू PR तथा work permit प्राप्ट कर सकते हैं. Business Innovation, Investment और Entrepreneur Stream Visors, subclass 188 और 188 जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाय में invest करके या फिर किसी innovative idea, यो की Australia को economically तथा socially help कर सके के द्वारा PR तथा work permit प्राप्ट कर सकते हैं. कुछ specific targeted sectors के लिए Global Talent Visa और subclass 476 skilled recognized graduate visa एक अन्य विकल्प है. इन में से ज्यादा तर visa applicants को काम करने का अवसर देते हैं और Australia में हमेशा के लिए settle होने का मार्क प्रदर्शित करते हैं. हाला कि ये visa आम तौर पर उपलब्ध तो रहते हैं लेकिन हर occupation के लिए हमेशा खुले नहीं होते हैं. तो अगर आप देखना चाहते हैं कि sheet metal trades worker के profile के लिए कौन से visa subclasses खुले हैं, तो आप description में दिये गए link पर क्लिक करें. आप sheet metal trades worker के लिए PR filing पर बनी हमारी dedicated वीडियो भी देख सकते हैं, जिसका title Australian Permanent Residency and Work Visa Filing Process for sheet metal trades worker है. इस सीरीज में, आपको sheet metal trades worker के लिए permanent residency file करने की step by step जानकारी मिलेगी. वीडियो में अब चर्चा करने वाली अगली बात Australia में study और settle होने के लिए उपलब्द visa विकल्प और visa sub-categories हैं. तो आइए इसकी एक संक्षिप जलग देखते हैं. अगर आप एक स्टूडेंट हैं और sheet metal trades worker बनना चाहते हैं तो Australia पढ़ाई और settle होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है. एक स्टूडेंट, sub-class 500 के तहट अपना study visa file कर सकता है. हर स्टूडेंट को पढ़ाई के दौरान काम करने का अधिकार मिलता है और sub-class 485 के तहट पढ़ाई खत्म करने के बाद work permit भी मिलता है, जिसे post study work visa कहा जाता है. अगर आप study visa में interested हैं और अपने लिए best colleges और universities के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं, तो study visa से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए आप हमारी website पर जा सकते हैं या description में दिये गए link पर click करके expert advice ले सकते हैं. इस video के लिए हमारी team ने अलग-अलग authentic sources से जानकारी को एकठा करने और verify करने में कड़ी मेहनत की है. अगर अब तक की video और जानकारी आपको पसंद आई है और भविश्य में भी इसी तरह के प्रयासों को जारी रखने के लिए आप हमारी team को appreciate या प्रेरित करना चाहते हैं, तो कृपया हमारे channel को subscribe करें और bell icon को दबाएं. साथ ही इस video को like करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर share करें. अगर आपको immigration से समबंधित किसी और जानकारी या मदद की जरूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी तरह की पूछताच करना च चाहते हैं, तो आप हमारी registered migration consultants की team के साथ एक expert counseling session ले सकते हैं. हमारे माहर consultants आपकी profile के बारे में अच्छे से समीक्षा करके आप से detail में चर्चा करेंगे. इस expert session से आपको हर मुमकिन immigration options को ढूरने में मदद मिलेगी. हम आपको आपके profile से जुड़ी हकीकत और आंकडों के opportunities के बारे में जानना चाहते हैं, तो अभी description में दिये गए booking link पर click करें और अपना expert session reserve करें. हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की immigration की सेवाओं के साथ उन्हें one stop online platform देते हैं. आप हमारे immigration में माहर टीम के जरिये online counseling session, migration skills assessment की application filing और सभी तरह के visa processing में power hire करने तथा work और दूसरे visas की filing वो अन्य संबंधित activities में भी मदद करते हैं. इसलिए अगर आप Australia में अपनी company चला रहे हैं, तो हम आपकी company के लिए best suitable employees धूनने में आपकी मदद कर सकते हैं. अगर आप अपने skill assessment और immigration के लिए अपनी eligibility की assessment खुद से करना चाहते हैं, तो description मे दिये link पर click करें और अपनी self assessment, खुद चेक करने के लिए हमारी app भी download करें. अपनी profile के बारे में और जानकारी के लिए हमारे work visa, immigration और skilled migration की filing से जुड़े सभी videos देखें, और हमारे YouTube चैनल को subscribe, like और share करना न भूलें. दुनिया भर की immigration की ताजा और सच्ची जानकारी जानने के लिए bell icon को भी जरूर दबाएं ताकि आपको हर नए वीडियो का notification सबसे पहले मिले. हमें आशा है कि इस वीडियो से आपको Australia में आपके career की opportunities के बारे में detailed जानकारी मिली होगी. इस वीडियो को देखने के लिए ध हुआ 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 है